सबको बहुत-बहुत नमस्कार आज इस गुरु पुर्णिमा के आउसर पर आपको बहुत-बहुत शुबकाम नाए और मेरा नमस्कार मेरे कथक नुरुत्य विशय के गुरु डॉक्टर सव मंजीरी देयो मेरी मा जी, नुरुत्य समराठ नतराज गोपी कृष्ण जी, आदर्निय पंडित बिर्जु महाराज जी और आदर्निय दॉक्टर पूरुदादित जी इन सबको मैं विनम्बर अभिवादन करता हूँ कुछ दिन पहले आदर्निय गुरुजी डॉक्टर पूरुदादित जी ने सभी के लिए एक समस्या पूर्ती दी थी, क्यूं छलकत है माथे पे पानी तो इस विशय पर मेरे प्रिय अमित्र और मेरे किंचित शागिर्द डॉक्टर माधों मांजरेकर ने बहुत बढ़िया कविताय लिखी है मेरी माजी डॉक्टर मंजरेदेव जी ने मुझे ये प्रोजेक्ट दिया कि इस कविताओं को आप म्यूजिक कीजिए, कम्पोज कीजिए तो मैंने ये प्रयास किया और इसको गाने के भी जुरुद की इसके पीछे मेरा ये विचार था, ये विचार है कि मेरे गाने के उपर मेरी मा, मेरी गुरु भाव दर्शन करे और ये मेरा सपना आज साकार हुआ, इसमें से जो दो कविताए हैं इसके उपर माजी आपके सामने भाव दर्शन करने वाली हैं, ये समस्या पूर्ति की ये जो आज गुरु पुर्णिमा के आउसर पर ये जो हो रहा है ये मैं विनम्रता पुरुवक आदरणिया गुपी जी को समर्पित करता हूँ उनसे मैं बहुत कुछ सिखा हूँ तो उनका समरण करके और मेरे सभी गुरुओं को प्रणाम करके आपके सामने डॉक्टर मंजीरी देव पेश कर रही है समस्या पूर्ती क्यों माथे पे छलकत पानी है नमस्कार नीरभरन जमना तट गई मैं पाच्छो पड़ गयो शाम पाच्छो पड़ गयो शाम पटक दियो सरसे मुरी गगरी भीग गई सरेया के ही कारण है छलकत छलकत माथे को पानी काबत लाओं कुवर शाम की काबत लाओं कुवर शाम की नट खट छेड़ कहानी नट खट छेड़ कहानी अब लूग अगर या देखू बारिश या फिर जाओं कुले सो दिल आजावे भर सो मोरा दिल आजावे भर सो मोरा नीर जर अखियन सो अब कोई पूछे केई कारण है माथे को पानी का बतलाओं सखिराधा की बावरे पन की कहानी ये पगलावे की कहानी ये दीवानगी की कहानी की की पूछे अगलावे विल आजावे बावे फिल्डावे झाल की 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 करत